ये विकास की जो प्रभावित करने वाले परिबल अपनों को मैं पढ़ा चुकी हूँ। और अब देखेंगे दुर्गानंद सिन्हा का प्रतिमान। दुर्गानंद सिन्हा का प्रतिमान क्या है? दुर्गानंद सिन्हा ने बालक के विकास के मुख्य तीन विभाग दर्शाए। कौन से कौन से? घर, परिवार और शाला। वो क्या दर्शाते हैं? घर, परिवार और शाला अथवा समवयस्क, सॉरी समवयस्क। प्रत्येक विभाग भारतीय जो है बालकों को शारीरिक, सामाजिक, अन्य व्यक्तियों के साथ आंतक्रिया और बाह्य चेष्टाओं के लिए फलस्वरूप प्रदान करती है। फलक मिलता है उनको और इसका व्याप आवास के स्थान में से भौगोलिक, साथ साथ में भौतिक और सामाजिक स्तर, जाति, धर्म, मान्यताएँ और बालक को जो प्राप्त होने वाली सुविधाओं आदि तक सीमित माना जाता है। इन सभी पर्यावरणीय घटकों का प्रभाव बालक के विकास के प्रकट लक्षणों के रूप में दिखाई देता है और इसीलिए सर्वप्रथम बालक सबसे पहले कहते हैं कि घर में, घर के संपर्क में आता है और इसलिए घर का स्थान, घर का प्रकार, रहने खेलने का खुलापन, सुविधा, खिलौना, घर के व्यक्ति और पड़ोसी आदि उसे प्रभाव करते हैं। बालक थोड़ा बड़ा होने के बाद जब अभी मैंने कहा कि घर के पड़ोसी, फॉर एग्जांपल आप जहाँ रहते हो उसमें पड़ोस में जो माहौल अच्छा होगा, धार्मिक होगा, संस्कारी होगा, तो बच्चे अगल बगल में रहते हैं तो सीख के आते हैं। जैसे कि घर छोटे बच्चे होते हैं पाँच साल से छोटे, जो स्कूल जब तक स्कूल में नहीं जाते हैं तब तक तो अपने घर में और आसपास के जो लोग होते हैं उनसे उनके संपर्क में ही आता है। तो क्या होगा, आसपास के बच्चे हैं जो चाली मोहल्ला हो सोसाइटी में रहते हैं, तो वो बच्चे बगल में जो रहने वाले लोग हैं, मानो कि झगड़ाखोर या गंदा गंदे अपशब्द बोलने वाले लोग होंगे न, तो बच्चे वहाँ जाके बाहर जाते हैं खेलने तो सीख के आते हैं। और कभी-कभी गंदा बोलते हैं तो घर आके माता-पिता पूछते हैं कि तू कहाँ से सीखा, तो ये बच्चे बोलते हैं कि हमने यहाँ से सुना था। अच्छी बातें होगी तो भी वहाँ से सीख के आए होंगे तो भी बोलेंगे। तो क्या हुआ, आसपास का माहौल बहुत भौगोलिक, जो भौतिक कैसे माहौल में रहते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। इसके बाद आता है विद्यालय। विद्यालय यानी कि शाला। शाला थोड़ा बड़ा होने के बाद वो उस पर विद्यालय का असर पड़ता है। इसीलिए विद्यालय का प्रकार, शिक्षा का माध्यम, शैक्षणिक सुविधाएँ, विद्यालय का वातावरण, शिक्षक, अभ्यास के विषय, शिक्षक और विद्यार्थी के संबंध आदि प्रभाव व्यक्ति पर, जो विद्यार्थी है, बच्चा है या स्कूल में जाता है, उस पर पड़ता है। तो ये उसके विद्यालय के मित्र साथ-साथ में उसके असर करते हैं। जैसे कि विद्यालय में तो जाता ही है, पर विद्यालय में बहुत सारे बच्चे होते हैं, तो बहुत सारे बच्चों में वो किसके साथ रहता है, कौन से बच्चों के, उनके मित्र संग वर्तुल कैसा है, वो बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। तो ये विद्यालय के मित्र और आप पड़, पास पड़ोस के जो मित्र होते हैं उनकी प्रवृत्तियाँ, समवयस्कों में होने वाली आंतक्रिया, बचपन में अनुभव, बालक का नाम, उसमें पह पहन पहनने के लिए मिलने वाले जो उसके कपड़े हैं वो, घर और मित्र में उनका स्थान, सम्मान, दूसरे लोग उसका सम्मान करते हैं कि नहीं, वो दूसरे लोग उसको निगलेक्ट करते हैं, तो बालक को मिलने वाला आहार, ये सभी बातें बहुत इंपॉर्टेंट करती है। तो आदि प्रभावित व्यक्ति होता है तो स्वतंत्र रूप से प्रभाव दिखाई नहीं देता है इसका। लगातार अंतर्क्रिया के द्वारा इन घटकों का प्रभाव व्यक्ति के वर्तन पर दिखाई देता है। जैसे कि यहाँ आकृति में आपको पूरा दर्शाया गया है कि किस कौन से समवयस्क समूह, भौतिक अवकाश, सामग्री, कौन सी कौन सी क्रियाएँ मिलती है, उसको सेवा कौन सी मिलती है, वो सभी असर करता है। तो उसके साथ साथ ऐसा कह सकते हैं कि अलग अलग प्रकार के व्यक्ति पर प्रभाव पड़ता है और वो व्यवहार में दिखता है। तो ये समझने के लिए सबसे पहला आपको यहाँ प्रतिमान दिया है, उसको भौगोलिक वातावरण भौगोलिक वातावरण आपको दिखाया है ऊपर की ओर। देखो आप आकृति में दिखता है भौगोलिक वातावरण। तो वो समझना है कि जिस बालक का विकास हुआ हो उसका भौगोलिक वातावरण भी जानना आवश्यक है कि कैसे माहौल में से आ रहा है, कैसे वातावरण में आना है। गर्म प्रदेश में आ रहा है, ठंडी प्रदेश में से आया है, पहाड़ी विस्तार में से आया है, रण प्रदेश में से आया है। तो ये सभी जो वातावरण है ना, वो व्यक्ति के व्यवहार पर, स्वभाव पर, उसके रहन सहन, उसके विचार, काम करने की शक्ति पर, सभी पर उसका प्रभाव पड़ता है। जैसे कि इंडिया में अपने आठ घंटे काम करते हैं तो थक जाते हैं। क्यों? क्योंकि अपने गर्मी का प्रभाव अपने शरीर पर असर करता है और थक जाता है जल्दी इंसान। जैसे फॉरेन कंट्री में जहाँ ठंडक ज़्यादा है, जहाँ गर्मी कम है, तो ऐसे माहौल में लोग बारह-बारह घंटे और आठ-आठ घंटे खड़े-खड़े काम करते हैं तो भी वो थकते नहीं है। उसका रीज़न है कि गर्मी कम है और ठंडी ज़्यादा है, जिसकी वजह से व्यक्ति थकता नहीं है। उसी तरह से अपने सर, सर्दी के मौसम में यानी कि ठंडी के मौसम में जल्दी थकते नहीं है और गर्मी के मौसम में तुरंत ही थक जाते हैं। अपने यहाँ भी ऐसा होता है। दूसरा पॉइंट है संस्था की ढांचा। इस ढांचे में जाति, धर्म, वर्ग आदि का समावेश होता है। जाति, धर्म, वर्ग आदि के कारण एक ऐसा पर्यावरण मिलता है जिसके कारण विशिष्ट भूमिका की अपेक्षा बनती है। इस व्यक्ति उस व्यक्ति पर मर्यादा भी रखते हैं और कुछ प्रवृत्तियों का निर्देश भी करते हैं। तो यहाँ अपने उदा, उदाहरण लेते हैं कि विचरती जाति के लोग होते हैं, वो स्थायी रूप से शहर में रहने वाले लोगों के व्यवहार में बहुत अंतर होता है। विचरती जाति किसे कहते हैं कि जो एक जगह से दूसरी जगह मजदूरी के लिए उनको विचरण करना पड़ता होता है, उसे विचरती जा, विचरती जाति कहते हैं। तो जो शहर में रहने वाले लोग हैं उनका व्यवहार और जो विचरित जी जीवन व्यतीत करने वाले लोग हैं उनका व्यवहार में अंतर होता है। इसी प्रकार लोकशाही देश और तानाशाही परिवार या देश में रहने वाले जो पढ़े भले बालकों में अंतर पाया जाता है। तो ये इसी तरह से संस्था की यानी कि जैसे माहौल में रहते हैं उस तरीके का व्यक्ति पर असर करता है। सामान्य सुविधाएँ व्यक्ति को कैसी मिल रही है, आहार, पानी आदि सुविधाएँ बालक के शारीरिक मानसिक विकास तंदुरुस्त को प्रभावित करती है। ये मूलभूत आवश्यकता है। व्यक्ति को पौष्टिक खुराक ही नहीं मिलेगा तो वो उसका विकास आगे अटक जाएगा। तो यदि व्यक्ति की अभिरुचि, अभियोग्यता के अनुसार उसे सुविधाएँ मिले और प्रोत्साहन मिले तो व्यक्ति का विकास बहुत अच्छी तरह से होता है। इससे सामान्य सुविधाएँ व्यक्ति में विशेष बदलाव नहीं करती है, लेकिन व्यक्ति की अपनी शक्तियों और अभिरुचियों के अनुसार वातावरण न हो तो उसके प्रकार की परेशानियाँ उपस्थित होती है। व्यक्ति का आंतरिक वातावरण और बाह्य वातावरण एक दूसरे से साथ अंतक्रिया करते हैं और परिणाम स्वरूप व्यवहार निष्पन्न होता है। ऐसा कह सकते हैं कि सामान्य सुविधा में एक संस्था में पलने वाले बालकों को एक प्रकार का वातावरण मिलता है, किंतु बालकों का अनुवंश अलग अलग होने के कारण समान प्रभाव नहीं होता है। मानो कि हॉस्टल में बच्चे रहते हैं या एक ही स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं, बालक को पढ़ाने वाले टीचर एक है, क्लास में पढ़ा वो रहे हैं, पर बच्चे उनका अनुवंश लक्षण जो है उसके अनुसार उनको सीखने की गति में डिफरेंट है और भिन्नता पाई जाती है। व्यक्ति के जीवन काल के दौरान जैसे जैसे व्यक्ति आयु अवस्था बदलती है वैसे वैसे पर्यावरण भी बदल सकता है। बाल्यावस्था, तरुणावस्था, प्रौढ़ावस्था, प्रत्येक अवस्था में प्रश्न उसकी विविध प्रभाव की भिन्न भिन्न होते हैं। तदुपरांत जीवन काल में विद्यालय में प्रवेश, शिक्षा प्राप्त करना, विवाह करना, व्यवसाय का प्रारंभ करना, ऐसे तदुपरांत जो लालन पालन करना बच्चों का, ये सभी बहुत इंपॉर्टेंट रखता है। तो ये व्यक्ति पर प्रभाव पड़ता है। इसके अलावा कुछ व्यक्तियों के जीवन में तलाक हो जाते हो, व्यवसाय में निष्फलता या परेशानी आती है, आर्थिक परेशानी आती है, परिवार में मुख्य व्यक्ति की मृत्यु हो जाए या मृत्यु जैसे ही ऐसी परिस्थिति खड़ी हो जाए तो ये संयुक्त सभी व्यवहार जो व्यक्ति पर वातावरण है, जैसे कहा ना कि आर्थिक परेशानी, तलाक हो जाए, व्यवसाय में नुकसान आ जाए, तो ये सभी की वजह से घर में, परिवार में उसका असर पड़ता है और वो समाज और संस्कृति पर निर्मित है। तो ये हुआ आपका आगे का, ये दुर्गानंद सिन्हा का प्रतिमान था कि कौन से घर, शाला और परिवार, सॉरी घर, पाठशाला या विद्यालय और मित्र, ये सभी असर करते हैं। ऐसा कहते हैं कि सोबत तेवी असर, यानी कि जे संग ऐसा रंग। तो जो मित्र वर्तुल में भी आपने जो अच्छे मित्रों का संग किया तो अच्छे बनोगे और बुरे मित्रों की सोबत की तो बुरा अपना व्यवहार उस पर असर करता ही है। तो दुर्गानंद सिन्हा कहते हैं कि सबसे पहले बालक के विकास पर प्रभावित कौन करता है? घर। घर के बाद में आसपास का माहौल, परिवार के बाद में स्कूल का माहौल या विद्यालय का माहौल और अंत में मित्र वर्तुल। ये वातावरण, ढांचा, सुविधाएं कैसी मिल रही है वो सभी इम्पोर्टेंट करता है। अब ये सिद्धांत जो है विकास को जानने के सिद्धांत है। विकास को जानने के सिद्धांत में बालक में लगभग कैसे जान पाते हैं, समान पाई जाती है बालक की जो विकास की प्रक्रिया प्रत्येक बालक में समान पाई जाती है। तो निश्चित प्रणाली होती है। बालक की जैसे जैसे वृद्धि होती है वैसे वैसे विकास के स्तर उद्भव होते हैं और विकास क्रमानुसार होने के कारण विकास की भविष्यवाणी की जा सकती है।
इसमें अलग अलग मनोवैज्ञानिकों ने अलग अलग मत दिए हैं कि जानने के विकास को जानने के सिद्धांतों में सबसे पहला है पियाजे का बोधात्मक विकास सिद्धांत। जीन पियाजे नाम के मनोवैज्ञानिक है जिन्होंने बोधात्मक विकास के सिद्धांत को ज्ञान दिया। बोधात्मक विकास में उन्होंने बालक के प्रारंभ से थोड़े समय के आसपास की दुनिया के अलिप्त रहता है और हालाँकि गर्भ से वातावरण के बाहर आने के बाद वह रोता ही है, यही बताता है कि बाहर का वातावरण उसके लिए कितना कठिन है और प्रभाव करता है उस पर। घर के व्यक्तियों के साथ की अंतक्रिया के द्वारा बोधात्मक विकास की शीघ्रता होती है। व्यक्ति जन्म से प्रारंभ होकर जीवन पर्यंत तक बोधात्मक विकास की प्रक्रिया उसको चलती रहती है। स्विस मनोवैज्ञानिक जीन पियाजे ने सिद्धांत की ये प्रस्तुति की है और माननीय है। जन्म से 12 वर्ष के स्तर को जीन पियाजे ने चार हिस्सों में बांटा है। जीन पियाजे कहते हैं, देखो यह आकृति में आपको दर्शाया है कि जीन पियाजे ने विकास की अवस्थाएँ दर्शाई है। तो सबसे पहले है जन्म से दो वर्ष तक की संवेदनात्मक कारक विकास, दूसरा है पूर्व सक्रियात्मक स्तर या अवस्था दो से सात वर्ष में, और तीसरा है सात से ग्यारह वर्ष तो अथवा बारह वर्ष तो प्रत्यक्ष सक्रिय या मूर्त पदार्थ लक्षी क्रियात्मक स्तर, और चौथा है ग्यारह प्लस वर्ष यानी कि बारह वर्ष से आगे औपचारिक अमूर्त क्रियात्मक स्तर। तो इस तरह से उन्होंने चार विभागों में उसको विभाजित किया है। तो यहाँ आपको ये कोष्टक में पूरा दर्शाया है कि जन्म से संवेदनात्मक क्रियात्मक स्तर कारक स्तर वाला बालक क्या लक्षण होते हैं। तो जन्म से केवल प्रतिक्षिप्त क्रिया करने वाले बालक प्रतीकात्मक रूप से सोचना प्रारंभ करता है। उसी उसे होने के संवेदनात्मक अनुभवों को भौतिक क्रियाओं के साथ संलग्न संकलित करके पहचाना जाता है और स्थायी होते हैं, यह विचार बता बताता है। दूसरा है दो से सात वर्ष को क्रियात्मक पूर्व क्रियात्मक स्तर। बालक के विचार अहं केंद्रित होने से वह दूसरे के दृष्टिकोण पर ध्यान नहीं देता है, खुद का ही सोचता है कि खुद खुद को क्या करना है, वो दूसरों के बारे में सोचता नहीं है। दुनिया के शब्दों और प्रतिमानों को निर्देशित करके उसके द्वारा दुनिया को समझने का धीरे धीरे प्रारंभ करता है। सात से बारह वर्ष का, यानी कि यहाँ सात से बारह वर्ष का तीसरा है मूर्त क्रियात्मक स्तर। मूर्त पदार्थ जो होते हैं वो घटनाओं के संबंध में तार्किक रूप से सोच सकता है और समझ सकता है। पदार्थों का यानी कि जो नहीं दिखता है उसको भी समझ सकता है, वर्गीकरण कर सकता है और बिल्कुल उसी पदार्थ में बदलाव होने के बावजूद भी कुछ लक्षण वही के वही रहते यह भी समझ पाता है। यानी कि मूलभूत क्रिया वो ही होती है, उसमें बदलाव आता है तो भी वो समझ सकता है। और बारह वर्ष के बाद की अवस्था अमूर्त क्रियात्मक, यानी कि कुछ दिखता नहीं है, अमूर्त क्रियात्मक यानी चिंतनात्मक विचार शक्ति का विकास होता है। व्यक्ति प्रामाणिकता को समझता है, सत्य बोलना समझता है, प्रामाणिकता क्या है वो दिखती नहीं है प्रामाणिकता, पर वर्तन से व्यवहार से दिखती है तो व्यक्ति ये समझता है। जन्म से दो वर्ष के समय काल को संवैधानिक पारक स्तर कहते हैं। ये प्रश्न शॉर्ट क्वेश्चन में आ सकता है। चेष्टात्मक व्यवहार के बीच के संबंधों को समझाता है। दो बालक देखने, सुनने, स्वाद, स्पर्श, सूंघने इसी प्रकार के संवेदनों का वो अनुभव करता है। प्रारंभिक दिनों में बालक सिर्फ चूसने की, निगलने की प्रतिक्षिप्त क्रिया करता है, लेकिन धीरे धीरे शारीरिक मानसिक क्रियाएं के संबंध में वो स्थापित होने वाले कब कौन सी क्रिया करनी है वो सीख जाता है। और इस दौरान व्यक्ति उपस्थित उनका अनुभव होता है और किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष अनुभव न हो तब भी वो उसका अस्तित्व होता है, विचार विकसित होता है। जैसे पदार्थ में स्थायित्व का विचार कहते हैं। छः महीने के बाद वह अंशतः ढंकी हुई वस्तुओं का परिचय प्राप्त कर सकता है। साथ साथ में आठ महीने से उसे पहले देखी हुई लेकिन फिलहाल संपूर्ण ढकी हुई हो वस्तु को ढूंढता है। तो ये दो महीने से लेकर दो सॉरी दो वर्ष तक के बालक का ये कहा गया है। आगे है पूर्व क्रियात्मक, जो कहते हैं कि सात वर्ष तक है। सात वर्ष का बालक जो दो से सात के बीच का समय है उसे क्रियात्मक, पूर्व क्रियात्मक स्तर कहते हैं। ये भौतिक नहीं किंतु मानसिक स्तर की क्रिया होती है। इस दौरान बालक पदार्थ के आकार व्यवस्थितता के अधिक केंद्र में रखता है और उसको समझने की कोशिश करता है। दो पदार्थों के बाह्य आकृति समान होते हैं। उदाहरण स्वरूप मिट्टी को दो समान वजन के गोले में साथ में रखने का और बाह्य आकृति को समान हो तो मान लेता है कि उसमें एक का आकार बदल दिया जाए तो वो चार वर्ष के बालक के लिए वह समान नहीं रखता है और गोल आकार और दूसरे को लंबा बना दिया जाए तो गोलाकार आकार के गोले को अधिक वजन वाला मानता है। यानी कि वस्तु वजन सेम का सेम होता है पर उसका आकार बदल दिया जाए तो वो आकार के आधार पर कहता है कि ये छोटा है और ये बड़ा है। मूर्त क्रियात्मक स्तर में यानी कि लगभग सात से बारह वर्ष की उम्र में इसको मूर्त क्रियात्मक स्तर कहते हैं। ये शॉर्ट क्वेश्चन में आप प्रश्न पूछा जा सकता है। भौतिक रूप से हाजिर दिखाई देने वाले और हाथ से पकड़ी जा सके ऐसी वस्तुओं का विचार कर सकता है, जो दिखता है वो। तो अमूर्त विचारों के संबंध में वो तर्क नहीं कर सकता है और साथ साथ में वो जैसे कि सीता गीता सीता गीता की अपेक्षा मोटी है और नीता गीता की अपेक्षा पतली है, तो कौन अधिक मोटा कहा जाएगा। ऐसे प्रश्न जो होते हैं उनको उलझ जाते हैं और क्लियर होते नहीं है। लेकिन सीता गीता और नीता को साथ में खड़ा कर दिया जाए और बालक से पूछा जाए कि को इसमें से कौन मोटा है तो इसी तरह से वो जवाब अच्छे से आसानी से दे सकता है। ऐसे प्रश्नों के उत्तर दे सकता है, किंतु अहिंसा, ईमानदारी आदि अमूर्त विचारों को समझने में उसको मुश्किल पड़ती है। अलग अलग लंबाई की लड़कियां क्रम में खड़ी रखकर का पूछा जाए तो वो बोल सकता है कि ये लंबा है, ये छोटा है। बस ऐसे भौतिक रूप से देख सकते हैं और स्पर्श कर सकते हैं, ऐसे पदार्थों को ही वो सोच सकता है। आगे का है को अमूर्त क्रियात्मक, यानी कि इस स्तर में जो शक्ति का जो विकास है बारह वर्ष के बाद प्रारंभ होता है। तार्किक अनुमान संभव होता है उसके लिए और अमूर्त विचार कर सकता है। स्वच्छता, स्वतंत्रता, लोकशाही जैसे विचारों को समझा जा सकता है। इस दृष्टांतों को साथ में समझाए तो इस समझ सकता है, धारणा भी कर सकता है और उसकी विकास सोच विकसित होती है। ये हुआ आपके लिए आगे का पॉइंट था जो जीन पियाजे का आपका विकास को जानने के सिद्धांतों में चार उसके पॉइंट थे, वो आपको यहाँ पूरा किया गया। कोहलबर्ग का नैतिक विकास का सिद्धांत है। कोहलबर्ग नाम के मनोवैज्ञानिक ने खोजा कि व्यवहार का नैतिक और अनैतिकता के संबंध में बालक से लेकर वयस्क आयु तक के व्यक्ति के निर्णय अलग अलग स्तर से गुजरते हैं। इसीलिए संशोधन उसे निम्नलिखित एक कहानी है कि उससे कहानी को आपको समझना है। एक बीमार स्त्री थी और उसकी मृत्यु नज़दीक थी। उसे जांचने के जांचने के बाद डॉक्टर ने कहा कि एक दवा से वो बच सकती है और वह दवा लाने के लिए बनाने वाले और बेचने वाले व्यक्ति का उसमें खर्च 200 डॉलर हुआ है। उसमें उस स्त्री को दवा देने के लिए उस व्यक्ति ने 2000 डॉलर मांगे, यानी कि जो व्यक्ति बीमार था उसके लिए जो दवा बेच रहा था उसने खर्चा निकाल के वो 2000 डॉलर की मांग की। तो स्त्री के परिचितों से आधी रकम तो उधार ले, लेकिन बेचने वाले ने कहा कि मेरी पत्नी सॉरी दवा बेचने वाले से कहा उसने कि मेरी पत्नी मरने वाली है, इसलिए हम उसे कम कीमत पर आप दवा देनी चाहिए या पैसा बाकी रखने चाहिए। तो दवा बेचने वाले ने मना करते हुए कहा कि मैंने दवाई बनाई है, इसलिए मैंने मैं पैसा कमाना चाहता हूँ। आखिर उस स्त्री के पति ने दवा की दुकान को तोड़कर दवा चुरा ली। तो ये कार्य कहानी से पढ़ने के बाद प्रयोग पात्रों को पूछा जाता है कि ये चोरी करना उचित कार्य था। अलग अलग उम्र के और अलग अलग संस्कृति के लोगों को जवाबों को से नैतिक विकास के लिए अलग अलग स्तर कोलबर्ग ने बताए। ऐसे ह ऐसा बदला हुआ कि कोई कोई कहते हैं कि उचित था, कोई कहता था अनुचित था। पहली पूर्व नैतिक कक्षा में बदला या दंड की दृष्टि से व्यवहार की योग्यता निश्चित की जाती है। दूसरी परंपरागत कक्षा में व्यवहार की दूसरी लोगों को कैसा लगेगा आधार पर उसे योग्य अयोग्य माना जाता है। ये स्वीकार जो स्वयं स्वीकारने वाली तीसरी कक्षा तक हुआ है। ऐसा व्यक्ति नैतिक सिद्धांतों का आंतरिकरण करता है, समाज का हित किसमें है, उसके आधार पर व्यवहार की योग्यता निश्चित करता है। इसी प्रकार कोलबर्ग ने नैतिकता त्रिस्तरीय दिया, यानी तीन स्तर दिए नैतिकता के। कौन से? खुद को कैसा लगता है, दूसरों को कैसा लगता है, और उसके आधार पर वो तीसरी कक्षा की खुद स्वयं स्वीकारने वाली तीसरी कक्षा है। तो ये तीन स्तर दिए और दूसरे पर तीनों स्तरों का एक दूसरे पर प्रभाव है, जिसके द्वारा बालक संपूर्ण नैतिक विकास होता है और उल्टी दिशा में प्रभाव उसका नहीं होता है। बौद्धिक विकास प्राप्त बालक अविकसित अवस्था में वापस नहीं जाता है। तो बच्चों, ये आपको मैंने जीन पियाजे का सिद्धांत और कोलबर्ग का भी सिद्धांत आपको समझाया है। आगे का पॉइंट पॉइंट है फ्रॉइड का मनोजातीय विकास का सिद्धांत, वो मैं अगले वीडियो में आपको समझाऊंगी। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।